नमस्कार दोस्तों, मैं सुमंगला अपने चैनल ओ किचन में आप सबका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं विटामिन सी से भरपूर आंवले की एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। ना ही ये मुरब्बा है, ना ही कैंडी। अमृत फल कहे जाने वाले आंवले की ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनती है। एक साल के बच्चे या फिर उम्र दराज के लोग भी इसका सेवन कर सकते हैं, सभी के लिए फ़ायदेमंद है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिना देर किए शुरू करते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो इसे लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ये कच्चे आंवले जो बाजार में इस समय आसानी से मिल रहे हैं उनको ले लिया है। वजन में ये 800 ग्राम आंवले हैं और आंवले जो हमें इस रेसिपी के लिए चाहिए इसी तरीके के फ्रेश आंवले चाहिए। किसी भी तरीके का दाग या धब्बे या फिर आंवले जो है गले हुए नहीं होने चाहिए। तो इस तरीके का आंवले का हम सिलेक्शन करेंगे अपने इस रेसिपी को बनाने के लिए। और आप इस रेसिपी को बनाने के लिए कोशिश करेगा कि जो बड़े साइज़ के आंवले हो उसे आप चूज़ करें। तो जब भी मार्केट से आप आंवले लाएं तो बड़े साइज़ के आंवले लाएं इस रेसिपी के लिए। यहाँ पे मैंने आंवले को अच्छी तरह से धो करके साफ़ कर लिया है और इनका मैंने पानी जो है सुखा लिया है तौले से पोंछ के। अब हमें क्या करना है कि ग्रेटर से इन्हें हमें ग्रेट कर लेना है। तो मैंने, मैं पहले इनको ये चाय वाले ग्रेटर से ग्रेट कर रही थी, बट मुझे जो इसके लच्छे चाहिए थे वो थोड़े बड़े साइज़ के चाहिए थे और ये छोटे साइज़ के थे, तो मैंने यहाँ पे बड़े वाले ग्रेटर को ले लिया और फिर उनसे मैं इन्हें ग्रेट करने लगी। तो मुझे यहाँ पे इस तरीके के ही लच्छे चाहिए। आप भी कोशिश करिएगा कि इस रेसिपी को बनाने के लिए इस बड़े वाले ग्रेटर का इस्तेमाल करें, जहाँ से जिससे आपको बड़े-बड़े लच्छे मिल सके। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने सारे आंवले जो है ग्रेट करके ले लिए हैं और इनके लच्छे जो है आपको मैं दिखाती हूँ कि कितने बढ़िया लच्छे हमें मिले हैं। तो ये देखिए, इसी तरीके के बड़े-बड़े हमें लच्छे चाहिए अपने इस रेसिपी के लिए। सर्दियों में स्पेशली हमें आंवले का सेवन जरूर करना चाहिए, चाहे आप इसे मुरब्बा के फॉर्म में खाएं, चटनी के फॉर्म में खाएं या फिर आप ऐसे भी खा सकते हैं। तो आंवले को जरूर अपने डाइट में शामिल करना चाहिए। तो या फिर आप मेरी ये रेसिपी भी ट्राई करिए, ये भी बहुत बढ़िया बनती है। एक बार बनाकर आप इसे सालों साल इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने 800 ग्राम आंवले लिए और उनको मैंने ग्रेट कर लिया। अब मैंने यहाँ पे 300 ग्राम ये जो मिश्री होते हैं ना, साबुत मिश्री, जो धागे वाली मिश्री होती है, उन्हें ले लिया और उनका मैंने पाउडर बना लिया है। तो ये देखिए, जो मैंने पाउडर बनाया था ये मिश्री का पाउडर है। आप यहाँ पे शुगर का भी पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये नेचुरल स्वीटनर होती है और इनके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे उनका इस्तेमाल किया है। अब हम क्या करेंगे, बिना गैस जलाए सबसे पहले मैंने यहाँ पे कढ़ाई ले लिया है और ये जो हमने मिश्री का पाउडर बना के रखा था ना, उसकी एक लेयर हम कढ़ाई में इस तरीके से बिछा देंगे।
एक लेयर हम मिश्री की रखेंगे और उसके ऊपर हम इस तरीके से जो हमने आंवले के लच्छे तैयार किए हैं उनको इस तरीके से बिछाते जाएँगे। इसी तरह से हमें आंवले और मिश्री के लेयर एक बनाते जानी है। तो मैंने पहले मिश्री की लेयर बनाई, फिर उसके ऊपर आंवला, फिर एक लेयर मैंने मिश्री की बनाई है और फिर उसके ऊपर हम एक आंवले की लेयर रख, बन, रखते जाएँगे। इस तरीके से हम सारी लेयर यहाँ पे तैयार करने वाले हैं। ये रेसिपी आपको इस समय लग रहा होगा कि बहुत ट्रिकी है, बिल्कुल भी ट्रिकी नहीं है, बहुत आसानी से बन जाती है। बस ये थोड़ा सा प्रोसेस है, जो आंवले घिसने में समय लगता है वही समय ज़्यादा है, अदरवाइज़ ये बनने में पंद्रह मिनट से भी कम का समय इसमें लगता है। तो यहाँ देखिए मैंने इनको इस तरीके से बिछा लिया। नेचुरल फ्लेवर देने के लिए मैं यहाँ पे ऐड कर ले रही हूँ यहाँ पे तीन से चार लौंग यानी कि क्लोव्स, और हम यहाँ पे साथ ही में ऐड कर रहे हैं थोड़ा सा ब्लैक पेपर, सात से आठ दाने हैं बस। तो बस इतना ही ऐड करना है। ढक्कन लगाकर अब इन्हें हम गैस पे रख देंगे और इसी तरीके से हमें गैस पे इन्हें कम से कम चार मिनट के लिए रहने देना है लो फ्लेम पे। तक हमारे आंवले बन रहे हैं तब तक मैं आपको बताती हूँ जो ये हमने बीज जो ग्रेट करने के बाद बचाए थे इनका क्या करना है। इन्हें हमें बिल्कुल भी फेंकना नहीं है। अब मैं बताती हूँ इनका हमें क्या इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे मैंने एक लीटर ये पीने वाला पानी ले लिया है और इसमें अब ये क्या करेंगे हम, जो ये सारे बीज जो हमने ग्रेट करे थे आंवले के उनको ऐड कर देंगे। इनका हमें पल्प निकालना है तो मैं इन्हें गैस पे रख करके इन्हें वन थर्ड होने तक पकाऊँगी। और ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे पानी को वन थर्ड होने तक पका लिया है और आप पूरी तरह से ठंडा करने के बाद इनका पल्प निकाल लेंगे और जूस बनाकर हम इनका सेवन करेंगे। ये हमारे सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। तो दूसरी तरफ आप देख सकते हो चार मिनट हो गए और ढक्कन मैंने हटा लिया और ये जो हमने मिश्री और आंवले की लेयर तैयार की थी उनको मिक्स कर देते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ मिश्री जो है पाउडर फॉर्म में होने की वजह से बहुत जल्दी से ये मेल्ट हो गए हैं। तो अब इन्हें हमें इसी तरीके से चलाना है। आप देख सकते हैं आंवले ने अपना नेचुरल पानी छोड़ा है जिसकी वजह से ये फटाफट से बन गए हैं। यहाँ पे हमने बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया था और हमें पानी का इस्तेमाल करना भी नहीं है। तो अब हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे डेढ़ सौ ग्राम ये मैंने गुड़ का पाउडर इस्तेमाल किया है, जैगरी पाउडर। बस यहाँ पे हमने जैगरी पाउडर थोड़ा सा स्वीटनर के लिए ऐड किया है और इससे हमारे जो रेसिपी की कलर आएगी ना वो भी बहुत बढ़िया बन करके तैयार होगी। तो इनका कलर भी बहुत अच्छा निखरेगा, टेस्ट तो अलग होता ही है। तो आप ज़रूर ऐड करिएगा या आप इस रेसिपी को पूरा का पूरा गुड़ के साथ भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये बहुत हेल्दी वर्जन के हमारे रेसिपी बन करके तैयार होगी।
अब इन्हें हमें तब तक पकाना है जब तक ये सारा पानी जो है वो सूख नहीं जाता है। फिर आप कह सकते हैं जो ये चीनी की चाशनी है ये जो है गाढ़ी ना हो जाए, चिपचिपे फॉर्म में ना आ जाए, जैसे हमारे शहद होते हैं उस तरीके के फॉर्म के ये होनी चाहिए। अब यहाँ पे ऐड कर लेंगे आधा चम्मच काला नमक। इससे स्वाद जो है बहुत बढ़िया आता है, खट्टा मीठा और नमकीन का बैलेंस बना रहता है। साथ में मैंने ऐड कर लिया एक चम्मच सौंठ पाउडर। अगर आपके पास सौंठ का पाउडर ना हो तो आप यहाँ पे एक इंच अदरक के टुकड़े को ग्रेट करके भी ऐड कर सकते हैं। तो इनको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे सारी चीज़ों को और इनका पानी हम सूखने तक इन्हें पकाएँगे। जब तक इनका कलर भी थोड़ा सा चेंज ना हो जाए उतना हमें पकाना है। और यहाँ पे फ्लेवर के लिए मैंने यहाँ पे आधा चम्मच जो है इलायची पाउडर भी डाल लिया है। ये फ्रेश इलायची, हरे वाली इलायची, उनको कूट के मैंने ऐड किया है। अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ एक चम्मच मगज के बीज। ये हेल्दी के साथ साथ बहुत अच्छे भी दिखते हैं साथ में। तो यहाँ पे सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और पकाते जाना है जब तक इनका कलर जो है थोड़ा सा डार्क ना हो जाए। तो देखिए यहाँ पे मैं पकाते पकाते लगभग 10 मिनट हो गए हैं और ये जो है आंवले की रेसिपी, इनका कलर जो है चेंज होना शुरू हो गया है। तो यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। थोड़ी देर इसी तरीके से इन्हें हम पकाएँगे और मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो जो चाशनी है बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है और इसी तरीके का हमें ये रेसिपी चाहिए, एकदम सूखा हुआ होना चाहिए हमारा रेसिपी। तो ये देखिए, और आप जब हाथ लगाओगे ना तो ये जो थोड़े से चिपचिपेपन में होगी, तो इसी तरीके की हमारी रेसिपी बनी होनी चाहिए। ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत हेल्दी और बहुत स्वादिष्ट बनते हैं। आंवला तो आप जानते ही हैं, immunity booster है, ये हमारे स्किन और बालों के लिए भी अच्छा होता है, बहुत फ़ायदेमंद होता है। एक चम्मच सर्दी में आप इसे खा लो, खून की कमी, घुटना, कमर दर्द जैसी सारी बीमारियाँ छूमंतर हो जाती हैं। और इनको पूरी तरीके से ठंडा करने के बाद एयर टाइट कंटेनर में आप इसे एक बार बना करके सालों साल तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये लगभग पाँच साल तक आराम से चल जाते हैं। चम्मच छोटे बच्चों को और एक चम्मच बड़ों को इसका इस्तेमाल करना चाहिए। ये बहुत हेल्दी होता है, आंखों की रोशनी के लिए, बालों के लिए, स्किन के लिए, सबके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आंवले का हलवा कहो, आंवले के चुंदा कह सकते हैं, या फिर आप इसे लच्छेदार आंवले का मुरब्बा कहिए। नाम इसका कुछ भी हो सकता है, लेकिन है ये सुपर फूड। तो फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। बहुत टेस्टी होते हैं, स्वादिष्ट होते हैं और सालों साल चलने वाले हैं। लंबे समय तक इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। बड़े छोटे सबके लिए फ़ायदेमंद है, ज़रूर बनाइएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि मैं आप सबके लिए ऐसे ही अच्छी अच्छी रेसिपीज लेकर आती रहती हूँ। मिलते हैं अगले स्वादिष्ट सफ़र पे। Thanks for watching.